Subscribe our channel and hit the bell icon to get the latest update of your word.
ना मंदिर को जानते हैं, ना शिवालय को जानते हैं, ये तो भूखे हैं साहब, ये निवालों को जानते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि हम भला ये पहेलियाँ क्यों बुझा रहे हैं, सीधा सीधा आते हैं मुद्दे पर। जी हाँ, सोशल मीडिया से लेकर टीवी डिबेट तक इन दिनों अगर चर्चाओं का कोई विषय बना हुआ है तो वो है zomato विवाद। जी हाँ, तो आज मैं अपने सहकर्मियों के साथ इसी मुद्दे पर करने जा रही हूँ बहस। तो सबसे पहले बहुत स्वागत है आप सभी का। तो सबसे पहले आपको थोड़ा सा डिस्क्राइब कर देती हूँ कि आखिरकार हम बात किस पर करने जा रहे हैं। जी हाँ, zomato और बेंगलुरु वाले मुद्दे से तो आप सभी वाकिफ होंगे, लेकिन हाल ही में एक और नया मुद्दा सामने आया है zomato को लेकर, जिसमें रोटी के लिए धर्म को आड़े लाया जा रहा है। अब इसी पर मैं सबसे पहला सवाल लेती हूँ इशिका से। इशिका, रोटी के लिए धर्म को आड़े लाना और धर्म के बीच में भूख और रोटी जैसे मुद्दे को लाना कितनी आ, सोचनीय बात है, इस पर आपकी क्या राय है?
देखिए, अगर रोटी के मामले में या फिर अगर इस बात को मना कर देना कि अगर कोई सामने वाला जो है वो किसी और धर्म का है और वो मेरे लिए खाना लेकर आ रहा है, इस बात से तो मैं बिल्कुल भी सहमत नहीं हूँ क्योंकि कभी भी खाने का कोई धर्म नहीं हो सकता है। और अगर ऐसी बात रखी जा रही है तो साफ़ तौर पे यही कहा जा सकता है कि उस इंसान की न जो सोच है वो काफ़ी ज़्यादा नीची है और इस बात को बिल्कुल भी अ, कहते हैं एक बड़ा मुद्दा नहीं बनाया जाना चाहिए।
इशिका ने कहा कि इस बात को बड़ा मुद्दा नहीं बनाना चाहिए, आप सब शांत बैठे हैं, बल्कि ये एक ऐसा मुद्दा है जिस पर बहस होनी चाहिए, रोटी के लिए सबकी लड़ाई होनी चाहिए और ये मुद्दा बड़ा है। इस पर गीतांजलि आप क्या कहती हैं?
नहीं, मैं इस बात से बिल्कुल भी सहमत नहीं कि रोटी पर मुद्दा बनाना चाहिए क्योंकि रोटी और खाना एक ऐसी चीज़ है जो इंसान की एक बहुत ज़रूरत है। चाहे वो कोसी किसी भी धर्म का हो, किसी भी जाति का हो, उसे मुद्दा कभी नहीं बनाना चाहिए। तो मैं इस बात से बिल्कुल सहमत नहीं हूँ आपके कि मुद्दा उठना चाहिए खाने को लेके और ख़ासकर पे धर्म को तो कभी बीच में लाना ही नहीं चाहिए कि अगर कोई दूसरे धर्म का है तो वो हमें ये खाना नहीं दे सकता। जैसे कि आपने बताया मुद्दा उठा ये वाला कि कोई दूसरे धर्म का व्यक्ति खाना ला रहा है तो किसी दूसरे धर्म हिंदू धर्म ने उसे हाथ से खाना लिया, तो ये मुद्दा बिल्कुल भी नहीं उठना चाहिए और जिसने उठाया भी है तो मुझे लगता है वो बहुत गलत किया है।
लेकिन ये मुद्दा उठाया है, अब मैं सबसे पहले अपने व्यूअर्स को बता देती हूँ आखिर मामला क्या है। zomato पर एक अमित शुक्ला नाम के शख्स ने खाना ऑर्डर किया था। जब उन्हें इस बात की इन्फॉर्मेशन मिली कि जो ऑर्डर लेकर आ रहा है वो गैर हिंदू है, तो उन्होंने तुरंत उस ऑर्डर को कैंसिल कर दिया। इस पर उन्होंने Twitter पे zomato को टैग करते हुए लिखा कि zomato हमें बाध्य नहीं कर सकते कि मैं ये ऑर्डर लूँ। इस पर zomato ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि धर्म जो है वो खाने के लिए बीच में नहीं आना चाहिए, बल्कि हम जो कार्य कर रहे हैं वो धर्म का काम है। अब जो ये धर्म की ही बात चल रही है कि zomato ने ऐसे कहा है कि हम धर्म का कार्य कर रहे हैं और खाने वाला मसला धर्म के बीच में नहीं आना चाहिए, इस पर आपका क्या कहना है?
उस आदमी ने धर्म के ऊपर सवाल उठाकर सबसे पहले तो अपनी सोच को दिखाया कि वो कितनी गंदी सोच का है, कितनी छोटी सोच का है। क्योंकि उसे क्या पता कि जो चावल उसके घर में घर में आ रहा है वो मुस्लिम बना रहा है या उगा रहा है या फिर कोई हिंदू।
तो उसने धर्म में, धर्म को बीच में लाकर गलत किया और जो zomato ने दिया वो उनको, जो zomato ने उन्हें आंसर दिया है वो बहुत सही दिया है।
तो मैं कुछ कहना चाहूँगी इस पर। इस पर मैं पूरी तरीके से वर्षा की बात पे अग्री करती हूँ कि उनके घर में जो चावल आ रहा है उन्हें क्या पता कि वो कौन से धर्म का बना रहा है। और उन्होंने जब अपना ट्वीट किया था उसमें भी उन्होंने खुले तौर पर इस बात को लिखा था कि वो नॉन हिंदू था इसलिए मैंने अपना ऑर्डर कैंसिल किया था। और वो फिर अपनी ट्वीट में अपने आप को एक विक्टिम की तरह दिखा रहे थे कि zomato मुझे फोर्स नहीं कर सकता है कि मैं खाना किससे लूँ। तो ये बात तो बिल्कुल गलत है और उन्होंने खुद ही अपनी छोटी सोच को सबके सामने रख दिया है। और zomato ने भी जब जो प्रतिक्रिया प्रतिक्रिया उनके ऊपर की थी कि खाने का कोई धर्म नहीं होता, तो zomato ने ये बिल्कुल ठीक किया था। और जो अमित शुक्ला जो ये पॉपुलैरिटी घेरने की जो ये चीज़ें कर रहे हैं वो मुझे बिल्कुल गलत लग रही है।
देखिए, अमूमन ऐसा भी होता है कि अगर कोई आम व्यक्ति अपने घरेलू या अपनी अमूमन ज़िंदगी से बोर हो जाता है तो वो पब्लिसिटी स्टंट अपनाता है। तो हो सकता है अमित शुक्ला भी उन्हीं इंसानों में से हो जो अपनी पॉपुलैरिटी को किसी तरीके से हाईलाइट करना चाहते हो और इसीलिए उन्होंने ये हथकंडा अपनाया हो। अब पॉपुलैरिटी की बात हो रही है तो हिमानी से जानना चाहूँगी कि हिमानी, आपको क्या लगता है कि ये वाकई में एक पब्लिसिटी स्टंट हो सकता है?
जी, ये बिल्कुल एक पब्लिसिटी स्टंट ही कह लीजिए आप क्योंकि जब अभी पहले वो हितेशा जी का मुद्दा उठा है, उन्होंने ये मुद्दा उठाया और उस पर उन्होंने कई प्रतिक्रियाएँ दी कि वीडियो बना के उन्होंने वायरल करवा दिया। उसके बाद उनकी खुद की पॉपुलैरिटी देखिए, एक टाइम पे उनके 20 के फॉलोअर्स थे और आज उनके 60 के फॉलोअर्स हैं। जी हाँ, ये पॉपुलैरिटी स्टंट है और जब कोई मुद्दा गरमाया जाता है तो लोग उस मुद्दे से अपने आप को तो पॉपुलर करना चाहते हैं और ऐसा ही कुछ ये अमित जी कर रहे हैं। मेरे को यही लगता है क्योंकि इन्होंने भी ये मुद्दा उठाया क्योंकि सबसे बड़े मुद्दे होते हैं, या तो आप धर्म को लेके लड़ लीजिए या तो आप पढ़ाई को लेके ले लड़ लीजिए या बच्चों को लेके लड़ लीजिए। ऐसे ही मुद्दों को लेके लोग आजकल सामने आ रहे हैं, तो ये चीज़ तो मैं बहुत गलत मानती हूँ।
लेकिन हमारे यंगस्टर्स इस तरह की चीज़ें करें वो धर्म के, क्योंकि यूथ को कहा जाता है कि वही हमारे देश का भविष्य है, उन्हीं से हमारे देश का भविष्य डिसाइड होता है। अगर वो ही ऐसी छोटी छोटी चीज़ों पर और बेसिक नीड पर धर्म को बीच पर लेकर आएंगे तो इससे तो हमारा देश एक गलत ही दिशा की तरफ बढ़ेगा। अब इस पे गीतांजलि, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी, जो बेंगलुरु वाला अ, मुद्दा है, zomato पहली बार नहीं है कि वो जो कंट्रोवर्शियल में आया है, zomato कई बार इससे पहले भी विवादों के घेरे में खड़ा रहा है। तो बाकी तमाम फूड ऑर्गेनाइजेशन भी हैं, लेकिन zomato को ही क्यों लोग निशाना बनाते हैं? क्या अब zomato लोगों की नज़रों में चढ़ गया है?
नहीं, ऐसा नहीं है कि zomato को ये मुद्दा बनाया जा रहा है, बार-बार इसको ही टारगेट किया जा रहा है। लेकिन कहते हैं ना जब एक बार जो चीज़ हो जाती है तो उस पे एकदम निशाना साध दिया जाता है। तो बार-बार अब कहीं न कहीं एक बार मुद्दा उठ चुका है zomato को तो बार-बार कहीं न कहीं उसे ही मुद्दा बनाया जा रहा है। जैसे आपने बोला कि अमित शुक्ला वाला मुद्दा हुआ और अब ये अ, चित्रांशी वाला जो मुद्दा उठ रहा है, तो ये बार-बार कहीं न कहीं वही चीज़ रिपीट हो रही है। तो ऐसा लग रहा है कि इसको मुद्दा नहीं ब एक मुद्दा तो बना ही गया है लेकिन zomato कहीं न कहीं बार-बार बीच में नाम आ ही रहा है ये।
तो ये जो बेंगलुरु वाला मुद्दा है, इसको आप कैसे देखती हैं? आप किसके फेवर में हैं, लड़की के फेवर में या लड़के के फेवर में?
मैं कहूँगी कि अ, ज दोनों पक्ष की बात सुननी चाहिए क्योंकि एक पक्ष की बात सुन के कभी भी कोई निर्णय नहीं लिया जाता। दोनों पक्ष की
लेकिन zomato ने लड़के को जो है उनकी नौकरी से निकाल दिया, उस पर जुर्माना लगा, लड़की की पॉपुलैरिटी बढ़ रही है, सस्पेंड हो गया, तो फिर
नहीं, नहीं, उन्होंने सस्पेंड नौकरी से नहीं निकाला है उन्होंने ये अ, सफाई दी है कि जब तक उस पर इन्वेस्टिगेशन हो रहा है तब तक वो अ, नौकरी से निकाले गए हैं, लेकिन वो अभी भी उसके टच में हैं। उन्हें निकाला नहीं गया है, निकाला
लेकिन उस लेकिन उस
पर मैं एक चीज़ कहना चाहूँगी।
नहीं गया उन्हें।
ठीक है, यहाँ पर एक सबसे बड़ा पॉइंट ये आ रहा है कि उसने टाइम के लिए उस बंदे को सस्पेंड किया गया है, लेकिन उतने टाइम तक उसका करता धरता कौन है, कहाँ से आएगा उसका इनकम सोर्स?
तो देखिए ये जो बात गीतांजलि ने कही है कि उसका जो इनकम सोर्स अभी के लिए बंद कर दिया गया है, तो ये बात तो यहाँ पे साफ ही खारिज हो जा रही है कि उसको नौकरी से नहीं निकाला गया है, क्योंकि अगर उसको नौकरी से अभी जाने नहीं दिया जा रहा तो उसके पास सैलरी नहीं आएगी। तो साफ तौर पे यही बात है कि एक तरीके से वो निकाला ही गया है। एक तरीके से साफ यही कर दिया कि लड़की सही हो गई या लड़का गलत हो गया है।
नहीं, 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 ऐसा कुछ नहीं है कि अ, निकालने का निकालने का मन- मतलब होता है कि पूरी तरह से उन्हें जॉब से निकाल दिया, लेकिन उन्होंने कहा, ये साफ कहा है कि हम उनके अभी भी टच में हैं, बस जब तक इन्वेस्टिगेशन हो रहा है अ, तब तक वो सिर्फ नौकरी पे नहीं आ रहे हैं। तो इसका मतलब
तो नौकरी पे नहीं आ रहे हैं, जितने टाइम ड्यूरेशन के लिए वो सस्पेंड रहेंगे उतने दिन की तो उनकी सैलरी कट होगी ना, उतने दिन के लिए तो zomato उनको पे नहीं करेगा, फिर इसका इस पे इसका रिस्पॉन्सिबल कौन है?
उतने दिनों
इस पर मैं कुछ बोलना चाहूँगी कि यहाँ पर हम किसी लड़के या फिर वो जो जिसने ऑर्डर किया या फिर delivery बॉय, दोनों में से किसी को अभी तक ब्लेम नहीं किया जा सकता, क्योंकि आए दिन हम ऐसा होता है कि सोशल मीडिया पे कोई भी छोटे से छोटा मुद्दा इतना ज़्यादा वायरल हो जाता है। अगर उस लड़की की गलती थी तो उस लड़की के सपोर्ट में बहुत सारे लोग आए थे, तो ऐसे तो हम जनता को ब्लेम करना चाहिए ना। अब अब उस लड़की को क्यों ब्लेम किया जा रहा है? तो मेरा ये कहना है।
और यहाँ पर मैं पुष्पा की बात को काटते हुए ये कहना चाहूँगी कि अभी सोशल मीडिया पे ये भी वायरल हो रहा है कि वो लड़की झूठ कह रही थी और उसकी ऐसी काफ़ी सारी तस्वीरें भी सामने आई है जिसमें पहले उसके हाथ पर और फेस पर चोट नहीं थी और जहाँ अब वो चोट दिखाई दे रही है।
हाँ।
तो वो पहले उसने खुद ही अपने आप को सबके सामने ये बता दिया कि वो झूठ बोल रही है, क्योंकि पहले की वीडियो में तो कुछ भी ऐसा था नहीं और अब जो तस्वीरें सामने आ रही है यानी कि वो बाद में लगी गई है। तो यहाँ पे साफ ही हो रहा है कि शायद गलती जो है किसी और की है, लड़की जो बोल रही है वो ठीक नहीं बोल रही है।
लेकिन एक अपडेट सामने ये भी आया था, जो वो पीड़िता है वो मेकअप आर्टिस्ट है, तो खबरें यहाँ तक भी सामने आई थी कि उसने जो अपनी नाक तोड़ने वाला इशू बनाया है कि वो कहीं ना कहीं उसकी मेकअप क्रिएटिविटी का हिस्सा है। तो आप इस बात से सहमत हैं हिमानी?
जी, मुझे भी यही चीज़ लग रही है क्योंकि मैंने उनकी जितनी वीडियोस देखी हैं अभी रिसेंटली जो उनकी वीडियो वायरल हुई है उसमें उनका यही दिखाया जा रहा है कि वो ऐसा कर रही हैं। और रिसेंटली उनके हाथ में एक चोट दिखाई गई है जो बहुत लोग पॉपुलैरिटी दिखा रहे हैं कि बहुत अच्छे से उनके चोट दिखाई गई है। पुरानी वीडियो जिसमें उनकी ब्लीडिंग हो रही थी उस वीडियो में उनके हाथ में कोई चोट नहीं है, साफ तौर पे दिख रहा है। और अब वो हाथ में भी चोट दिखा रही हैं और भी कई चोट दिखा रही हैं कि जो उनको मारा गया है, बट ऐसा तो है नहीं। और ये तो सिर्फ सिंपैथी गेन करने के लिए वो कर रही हैं और उसी के ज़रिए वो पॉपुलैरिटी हासिल करना चाहती हैं।
चलिए, तो आपने ये तमाम बातें सुनी। ये एक ऐसा संगीन मुद्दा है जिस पे घंटों बहस हो जाए फिर भी शायद कोई कंक्लूजन या निष्कर्ष ना निकले। लेकिन मैं अपने यूज़र से सब यही कहना चाहूँगी कि अ, धर्म की राजनीति करने के लिए तमाम मुद्दे हैं देश के पास, लेकिन बेसिक नीड रोटी के लिए राजनीति करना ये बेहद ही ज़्यादा शर्मनाक है। अमित शुक्ला अगर पब्लिसिटी स्टंट के लिए कर रहे हैं तो उनकी हम सब निंद, निंदा करते हैं, और अगर वो दोषी पाए जाते हैं तो zomato से भी अपील की कर रहे हैं हम कि उन्हें कठोर से कठोर दंड दिया जाए। वेल फिलहाल इतना ही, जल्द ही आपसे मिलेंगे किसी खास डिबेट के साथ। फिलहाल इतना ही, देखते रहें 24X7 online news.
Subscribe our channel and hit the bell icon to get the latest update of your word.